इचे एक बड़ी खबर आ रही है, वो बड़ी खबर अपने दर्शकों को बता दे है कि जल्द ही होगी साथ में दौर की बातचीत, छे दौर की बातचीत हो चुकी है भारत और चीन के बीच अब ये जानकारी मिल रहे हैं कि जल्द ही साथपे दौर की बातचीत भी हो सकती है भारत चीन के बीच जो कमांडर लेवल की बातचीत हुई थी फिर से LAC पर गती रोध कम करने पर चर्चा की जाएगी क्योंकि चर्चा लगातार जानी रहनी चाहिए ये भारत की तरफ से भी कहा गया है LAC विवाद पर WMMC की बैठक भी होगी LAC से सैनिकों की बातचीत होगी क्योंकि पहले ये तैय हुआ था जो छटे राउंड की बातचीत थी कि और सैनिकों को नहीं भेजा जाएगा अब साथवे राउंड में ये चर्चा होगी कि जो सैनिक हैं अब यहां से इनकों कम किया जाए वापस भेजने की प्रक्रिया को शुरू किया जाए भारत चीन पर सैनिकों को पीछे हटाने के लिए दबाव डालेगा इस पर बात कर निकले हमाई साथ मनीश चाह जुड़े कई रणनीती है देखे सुमेरा तल विदेश मन्ताले की तरफ से ये बात कहा गया कि ये बात सच है कि डिसिंगेजमेंट एक कॉंप्लेक्स प्रोसेस है जिसमें सेनाओं को पीछे हटकर रेगुलर पोष्ट तक जाने में समय लगता है लेकिन 10 सितंबर को जो मासकों में दो इसके साथ साथ विदेश मन्ताले के शब्दों में पैरलली WMCC की भी मीटिंग होने वाली है WMCC की मीटिंग जॉइन सेक्रेटरी M.E.A. नवीन स्रिवास्तप जो की सिक्स दौर के कमांडर लेवल की बातचीत में भी जिनों ने भाग लिया था तो नवीन स्रिवास्तप की अगवाई में विदेश मंत्राले, रक्षा मंत्राले और ग्रि मंत्राले का दिकारी होते हैं और इनकी जिम्मेदारी होती है कि सीमा को लेकर भारत और चीन के डेलिगिशन के बीच विस्तार से बातचीत होगी और अब मक्सद क्या है? मक्सद यह है जो कि विदेश मंत्री जैसेंकर ने कल शाम में World Economic Forum के मंच पर कहा कि दोनों देशों को बातचीत से ही इस समस्था का समाधान निकालना होगा. हाँ लेकिन तब अगर हम ये बात कहते हैं कि भारत ने कहा है कि फॉर्वर्ड पोस्ट पर हम गोली चलाने से भी नहीं चुकेंगे तो इसके पिछे का मकसद क्या है? देखे सुमेरा 1987 में आपको याद होगा चीवर्ड को मनिश्ट पर हम गोली नहीं चलाने लेकिन 2020 के भारत में दिल्ली आर्मी हेटकोर्टर राई सीनाहिल और फॉर्वर्ड पोस्ट सब एक ही तरह से परिणाम है क्या आप पर भी बर्पा है जाल साजी का कहर? सपने तूटे आपके न घर के न घाट के देखे लूट घर हर राद साड़े नौ बजे फिकरा आपकी